नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। chirag paswan की पार्टी लोजपा रामविलास ने लोकसभा चुनाव 2024 में शानदार प्रदर्शन किया, जिसकी चर्चा अब तक बड़े ही जोर शोर से हो रही है। लोजपा रामविलास ने इस बार के चुनाव में पांच सीटों पर लड़ा और सभी सीटों पर बेहतर प्रदर्शन के साथ जीत दर्ज की। वहीं सभी पांच सीटों में से हाजीपुर सीट की तो चर्चा हो ही रही है, जहां से chirag paswan को जीत मिली, लेकिन समस्तीपुर सीट भी सुर्खियों में छाया हुआ है। दरअसल बिहार की समस्तीपुर लोकसभा सीट से ljpr के टिकट पर जीती shambhavi chaudhary इस बार की सबसे युवा सांसद हैं। समस्तीपुर सीट से शांभवी ने कांग्रेस के सन्नी हजारी को बड़े अंतर से शिकस्त दी। 25 साल की उम्र में ही उनको लोकसभा जाने का गौरव हासिल हुआ। वहीं आज shambhavi choudhary के लिए बेहद ही खास दिन माना जा रहा है, क्योंकि आज उनका जन्मदिन है। इस खास मौके पर shambhavi choudhary अपने पति सायन कुणाल, पिता अशोक चौधरी समेत परिवार के अन्य लोगों के साथ मंदिर में पूजा पाठ करने के लिए पहुंची, जिसकी तस्वीरें भी सामने आ गई है। दरअसल इन तस्वीरों को shambhavi choudhary के पति सायन कुणाल ने शेयर किया है, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि shambhavi choudhary और उनका पूरा परिवार भक्ति में लीन है। वहीं सायन कुणाल ने सोशल मीडिया के जरिए तस्वीरों को शेयर करते हुए लिखा कि जन्म दिवस की हार्दिक बधाई शांभवी, मेरे जीवन में आपका क्या स्थान है इसकी अभिव्यक्ति के लिए शब्द पर्याप्त नहीं होते और भाषा सिमट कर रह जाती है। सर्वशक्तिमान से सदैव प्रार्थना है कि इस जीवन यात्रा में आप सुयशपूर्ण, सुदीर्घ एवं आरोग्यमयी हो। बता दें कि शांभवी के लिए प्रचार करने खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने शांभवी को अपनी बेटी बताया था। शांभवी ने एक लाख सतासी हजार पाँच सौ सैंतीस वोटों से कांग्रेस प्रत्याशी को मात दी है। उनको उम्मीदवार बनाए जाने के बाद यह सीट काफी हॉट सीट मानी जा रही थी। एनडीए के वर्करों से लेकर आम लोग भी उनकी जीत को सुनिश्चित मान रहे थे। वे लोगों में काफी चर्चित रही। इधर मतदाता भी उनकी मिलनसार छवि से काफी प्रभावित दिखे। शांभवी ने रिजर्व सीट से जीत हासिल कर सबसे कम उम्र में संसद पहुंचने का गौरव हासिल किया है। जिस दिन यानी कि 4 जून को उनका नतीजा घोषित हुआ, उस दिन वे 25 साल 11 महीने और 20 दिन की हो चुकी थी। शांभवी पासी जाति से आती हैं और वे अब तक की सबसे कम उम्र की दलित सांसद है। यह भी बता दें कि शांभवी बिहार सरकार में कैबिनेट मंत्री और सीएम नीतीश कुमार के करीबी सहयोगी अशोक चौधरी की बेटी हैं। उनके दादा स्वर्गीय महावीर चौधरी कांग्रेस सरकार में बिहार के पूर्व मंत्री थे। उन्होंने दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से समाज शास्त्र में स्नातकोत्तर किया और लेडी श्रीराम कॉलेज से स्नातक किया। उनकी शादी पूर्व आईपीएस अधिकारी और महावीर मंदिर के ट्रस्ट के सचिव आचार्य किशोर कुणाल के बेटे सायन कुणाल से हुई है। शांभवी ने लोकसभा चुनाव से पहले औपचारिक रूप से chirag paswan के नेतृत्व वाली लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास को ज्वाइन किया था, जिसके बाद उन्हें समस्तीपुर से टिकट मिला और जीत भी हासिल की है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।